आप लोगों की बातों पर पंच तंत्र के कथा याद आती है आपने सुनी होगी चार ठग थे एक किसान एक बकरी लेकर के जा रहा था तो चारों ठगों ने कहा कि इस किसान से बकरी कैसी ली जाए तो हो सकता है कि उनको थोड़ा लोक लाज रही हो तो उनने का चलो छीन तो पर पाएंगे तो एक काम करते हैं चारों अलग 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 जगे खड़े हो जाते हैं और अलग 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 जगे खड़े हो करके हम लोग के बोलें कि बोलें कि बच्चा कहां लेके जा रहा है तो एक वो किसान बेचारा अपनी बकरी के बच्चे को कंदे में रख करके ल है कि कुट्टे के बच्चा में बखरी का बच्चा है कि औह सते वे चुप हो जाता है मागे अगने चोराएं बिजा दोसर ठख इसको भी डाड़ता का रे पागल हो गया क्या अरे कुत्ते का बच्चा ने एक बकरी का बच्चा है अगरे आगे बढ़ता है फिर चौती सा ठग मिल जाता है वहावी फिर यही बात उसको बोलता है चौते ठग ने भी कहा तो किसान को विश्वास हो गया उसको लगा कि भुला भाला किसान अनदाता किसान महनती किसान उसको विश्वास हो गया यार एक दक्ती जोड़ बोलेगा लगता है कि मेरी दृष्टी दोसी ही मुझे हो गया है लगता है ये कुत्ते का बच्चा ही है उसने फिंग लिया उसको चारों ठगों का काम पुरा हो गया और चुनाओं में खटा कट खटा कट खटा कट एक लाग का बॉर्ड एक लाग का बॉर्ड और मैं इसलिए कह रहा हूं सिर्पाजी भाग गए यहां से लेकिन नहीं कह सकता हूं खटा कट नहीं 27 में सपाचट के लिए तैयारी रहें 27 में सपाचट एक लाग बॉर्ड के लिए हम लोग भी मांगेंगे हिसाब एक लाग का बॉर्ड कहा गया और मैं तो आप सबसे कहूंगा एक बार जाइए जनता जनार्दन के सामने पूछे उनको कि भाई एक लाग का हिसाब मांगे इन लोगों से पैसा गया का कौन खा गया खाने वाले लोग कौन है एक लाग का